कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। R two Defence Academy में आपका स्वागत है। आज मैं इस वीडियो के माध्यम से NDA NA की न्यू वैकेंसी जो है कि रिलीज हो चुकी है दोस्तों। फर्स्ट 2022 बैच के लिए वैकेंसी आ चुकी है और 22 आज से ही 22 सितंबर 2000 सॉरी 22 दिसंबर 2021 से जो है कि फॉर्म फिलअप स्टार्ट हो चुका है और 11 जनवरी 2022 तक चलने वाला है। टोटल पोस्ट की बात करें तो 400 और ये डिफरेंट डिफरेंट जो है कि कैटेगरी वाइज बटा हुआ है पोस्ट। टोटल पोस्ट की बात करें तो 400 है। योग्यता ट्वेल्थ पास होना अनिवार्य है, बारह पास आपका होना अनिवार्य है। age limit की बात करें तो आगे मैं आपको फुल डिटेल बताने वाला हूँ, वो भी हिंदी में। देखिए, फॉर्म फिलअप करने से पहले उस चीज़ों के बारे में आपको जानकारी होना चाहिए कि आगे क्या-क्या होता है। तो age limit, selection process, syllabus, salary, eligibility condition क्या है, मैं इस पर विशेषकर आपको बताने वाला हूँ। टोटल पोस्ट की बात करें तो 400 अप्रोक्सीमेटली 400 जो है कि पोस्ट है। अप्लाई डेट आपका 22 दिसंबर आज से स्टार्ट है और जनवरी 11 जनवरी 2022 तक चलने वाला है। फीस की बात करें तो जनरल ओबीसी के लिए सौ रुपये जो है कि फ़ीस जो है कि लग रहा है और एससी एसटी कैटेगरी के लिए जीरो रुपया फीस से कोई भी मतलब फ़ीस नहीं है। age limit की बात करें तो ये दो जुलाई सॉरी दो जुलाई 2003 से लेकर एक जुलाई 2006 के बीच जो है कि age limit है। तो इसके आपके अंडर में आना चाहिए age limit, तभी आप जो है कि इस फॉर्म को भर सकते हैं। Age relaxation NDA National Defence Academy के द्वारा और भी एज रिलैक्सेशन मिलता है। इसके बाद एडमिट कार्ड डेट बता दूं तो आपको मार्च में, मार्च 2022 में जो है कि इसका एडमिट कार्ड आ जाएगा। और जो है कि एग्ज़ाम आपका 10 अप्रैल को, ये फिक्स है कि 10 अप्रैल को जो है कि आपका NDA NA का एग्ज़ाम होगा फर्स्ट 2022 का। पोस्ट नेम बताएं तो नेशनल Defence Academy NDA, पहले जो है कि मेल एंड फीमेल, पहले केवल मेल के लिए जो है कि NDA का फॉर्म जो होता है केवल मेल भर सकते हैं, अब जो है कि फीमेल भी इस फॉर्म को भर सकती है। Army air force sorry army navy air force तीन विंग नेम, ये डायरेक्ट जो है कि ऑफिसर के पद पर आर्मी नेवी एयरफोर्स, ये अगर NDA के थ्रू आप जाएंगे तो आप जो है कि डायरेक्ट ऑफिसर के पद पर जाएंगे, या आर्मी या नेवी या एयरफोर्स, जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा पोस्ट जो होते हैं आर्मी में होते हैं, तो 208 पोस्ट हैं और नेवी में 42 पोस्ट है और एयरफोर्स में 120 पोस्ट हैं। एलिजिबिलिटी कंडीशन की बात करें तो आपका 12 पास होना अनिवार्य है, आर्मी में आपका 12 पास होना अनिवार्य है, कोई भी मतलब अदर चीज़ें नहीं। Ten plus two intermediate examination in any recognise board, ये तो आर्मी के लिए कि आप किसी भी मतलब ट्वेल्थ पास होना चाहिए, आपका मैथ फिजिक्स या अदर चीज़ें होना हो या ना हो कुछ से कुछ से मतलब नहीं है, बस आपका जो है कि बारह पास होना अनिवार्य है। और navy and navy air force के लिए जो है कि यदि आप इंडिया के थ्रू नेवी एयरफोर्स में जाना चाहते हैं तो टेन प्लस टू इंटरमीडिएट आपका होना चाहिए और पास होना चाहिए। और appearing in any requirement board of with physics and math, आपका फिजिक्स मैथ होना अनिवार्य है, तभी आप एयरफोर्स नेवी में जाएंगे, अन्यथा आप आर्मी में जाएंगे, ठीक है। तो ये है एलिजिबिलिटी कंडीशन। नेवल एकेडमी मतलब एन ए, एन ए में आपका टेन प्लस टू केवल मेल कैंडिडेट इस फॉर्म को जो है कि अप्लाई फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। Ten plus two cadet entry है ये और तीस पोस्ट इसमें है। और यही एलिजिबिलिटी कंडीशन है कि आपका जो है कि फिजिक्स मैथ आपका ट्वेल्थ में होना चाहिए, तभी इस फॉर्म को जो है कि अप्लाई कर सकते हैं एन ए के लिए। सबसे ज़्यादा जो है कि फॉर्म फिलअप होते हैं आर्मी में, ठीक है। और पोस्ट भी दिया गया दो सौ आठ आर्मी में। इसके बाद जो ज़्यादा फॉर्म फिलअप होते हैं एयरफोर्स के लिए। तो आप चॉइस करिएगा अपना कि किस फॉर्म को जो है कि अप्लाई करें। अब जो मैं बात करने वाला हूँ theme of examination, theme of examination, examination क्या होता, कैसे कैसे शेड्यूल होता है। तो मैथमेटिक्स आता है, ठीक है, मैथमेटिक्स पहला आपका मैथमेटिक्स, फिर जनरल एबिलिटी, दूसरा आपका जो है कि जनरल एबिलिटी। तो अढ़ाई अढ़ाई घंटे का जो है कि आपका पेपर होता है। पहले आपका मैथ होता है, फिर जनरल एबिलिटी अढ़ाई घंटे का होता है। तीन सौ मैक्सिमम मार्क्स आपको तीन सौ मिलता है, ठीक है। और जो है कि एक क्वेश्चन, एक क्वेश्चन आपका मैक्सिमम मार्क्स मतलब एक को तीन सौ नंबर आपको मिलने वाले हैं। एक क्वेश्चन आपका अढ़ाई नंबर का होता है, जितना भी क्वेश्चन आए, ठीक है। तो अढ़ाई नंबर आपका जो है कि मिलने वाला है एक क्वेश्चन सही होने पर। और माइनस मार्किंग कितना है तो टू पॉइंट एट थ्री, एक गलत होने पर टू पॉइंट एट थ्री ये आपकी माइनस मार्किंग है। फिर जनरल एबिलिटी टेस्ट का एक क्वेश्चन चार सौ सॉरी चार का है, ठीक है, तो डेढ़ सौ आपका जो है कि क्वेश्चन आता है। और एक क्वेश्चन जो है कि एक क्वेश्चन सही होने पर चार नंबर आपको मिलने वाला है। माइनस मार्किंग की बात करें तो वन पॉइंट थ्री थ्री है आपका माइनस मार्किंग टोटल। फिर आपका जो जोड़ा जाए मैक्सिमम मार्क्स आपका जो है कि टोटल नौ सौ होता है, ये एग्जाम का होता है। फिर हम इंटरव्यू की बात करें तो नौ सौ इंटरव्यू में आपका जो है कि मार्क्स मिलता है। टोटल अठारह सौ मार्क्स होते हैं टोटल मिलाकर। I hope कि ये सब आपको जो है कि जानकारी अच्छी लगी हो। और भी मैं आगे आपको बताने वाला हूँ, इतने से नहीं होगा। और भी टोटल चीज़ें देखिए आपको जो है कि मैथ, मैथ में आपका तीन सौ आएंगे, मैंने बता दिया आपका तीन सौ क्वेश्चन, तीन सौ मार्क्स आपको मार्क्स मिलने वाले, क्वेश्चन नहीं, क्वेश्चन आपका जो है कि एक आपका अढ़ाई, एक सही होने पर अढ़ाई नंबर जो है कि आपको मिलने वाला है। माइनस मार्किंग भी है टू पॉइंट एट थ्री, अब जैसे भी हो, ठीक है, आप क्वेश्चन जितना भी आए, मैथ मैक्सिमम मार्क्स आपका तीन सौ ये दिया गया है। अब कितना क्वेश्चन आएगा कैसे, ये सब वहाँ पर पेपर के हिसाब से ही होता है। मैथ आपका आने वाला है, मैथ्स कहाँ का पूछेगा तो अलजेब्रा से आपका क्वेश्चन आएगा। मैं इस पर हम जो है कि विशेषकर मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा are to defence Telegram channel पर, या तो आप सरकारी रिजल्ट पर जाकर ये सब देख सकते हैं, या तो मैं आपको सिलेबस, यदि आप कमेंट बॉक्स में पूछेंगे तो सिलेबस मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। तो अलजेब्रा से क्वेश्चन आते हैं, फिर आपका मैट्रिक एंड डिटर्मिनेंट से, फिर त्रिकोणमिति से, फिर आप जो कि देख लीजिएगा, ठीक है। फिर vector algebra, static and probability से क्वेश्चन। फिर पेपर जो सेकेंड आपका हो जाए जनरल एबिलिटी टेस्ट, छः सौ मैक्सिमम मार्क्स आपका जो है कि छः सौ नंबर का, छः सौ मार्क्स का आपका जो है कि जनरल एबिलिटी टेस्ट होता है सेकेंड।
ठीक है, अढ़ाई घंटे आपको जो है कि समय मिलता है। अब ये भी बटा हुआ है आपका, पार्ट वन आपका इंग्लिश आता है, मैक्सिमम मार्क्स आपका जो है कि दो सौ, दो सौ मार्क्स का आपका है जो है कि इंग्लिश आ जाता है। इसके बाद जो है कि आपका जो है कि अदर चीज़ें आती है, तो मैं आगे आपको बताने वाला हूँ। इंग्लिश में भी आप देख लीजिएगा, ठीक है, मैं आपको सिलेबस ही प्रोवाइड कर दूंगा नेक्स्ट वीडियो में। जनरल नॉलेज आपका चार सौ नंबर आता है, इंग्लिश आपका दो सौ नंबर का, दो सौ नंबर का नहीं, दो सौ मार्क्स का आता है, सॉरी कहने में थोड़ा मिस्टेक हो जा रहा है। जनरल नॉलेज आपका चार सौ आता है, चार सौ मार्क्स का आता है। अब इसमें जनरल नॉलेज में आपका क्या होता है, फिजिक्स के आते हैं क्वेश्चन, ठीक है, फिजिक्स के क्वेश्चन आते हैं, फिर आपका केमिस्ट्री के क्वेश्चन आते हैं, केमिस्ट्री के क्वेश्चन आते हैं, फिर इसके बाद आपका जो है कि जनरल साइंस, जनरल साइंस से क्वेश्चन आते हैं, फिर इसके बाद जो है कि क्वेश्चन आपका हिस्ट्री, हिस्ट्री से फ्रीडम मूवमेंट ई टी सी से आपका जो है कि क्वेश्चन आता है, इसमें आपका दिया गया है, आप देख लीजिएगा सिलेबस, या नेक्स्ट वीडियो में आपको सिलेबस प्रोवाइड कर दूंगा। जियोग्राफी से क्वेश्चन आपके बनते हैं, मतलब जी के हर एक जगह से क्वेश्चन आपका आता है। करेंट इवेंट से आपका जो है कि क्वेश्चन बनता है। आगे मैं आपको फुल डिटेल सिलेबस ही बताने वाला हूँ। तो फिजिकल नॉलेज आपको मैं कुछ बता दूँ तो फिजिकल में आपका जो है कि रनिंग आपका दो टू पॉइंट फोर किलोमीटर आपको पंद्रह मिनट में जो है कि पार करना होता है, दो किलोमीटर प्लस चार सौ मीटर ये आपको पंद्रह मिनट में जो है कि फिजिकल पार करना होता है। स्कीपिंग क्या होता है आपका फिजिकल में होता है, पता करिएगा, सॉरी करिएगा कि स्कीपिंग में क्या होता है, ये सब चीज़ें मुझे थोड़ा जो है कि डाउट है, इसलिए मैं क्वेश्चन मार्क्स बनाया हूँ कि आप जो है कि पूछ कर बताइएगा मुझे कमेंट बॉक्स में कि स्कीपिंग कैसा होता है ये सब, ठीक है। पुशअप एंड सिटअप आपका बीस बीस होता है, पुशअप एंड सिटअप, ठीक है। हाइट आपका एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर आपका होना चाहिए। चाइनसअप्स आपका आठ होता है और रोप क्लाइंबिंग तीन दशमलव चार मीटर का जो है कि रोप क्लाइंबिंग होता है। तो इतना है फिजिकल की आपकी नॉलेज, फिजिकल में आपको इतना ही सब कुछ करना होता है। तो नेक्स्ट वीडियो।